नमस्का दोस्तों मेरा नाम है आनोशर आप देख रहे हैं डैनोशर शो मैं कुछ नहीं पता मैं भी जग ये इंट्रो की यूज कर रहा हूं तो चलो शुरू करते हैं आज हम बात करेंगे इक लफ्रे के बार में जो की बहुत ही अपिक था और यह हुआ संद्रे भी गलत में ंत्रा हुआ सरय यह लफरा हुआ साइमान के साथ सांद्रीक यह बीडियो डाली हुआए और इसके बाद भी पी ओडियंस पॉस्छे में इसлемे हमाझा कवर्ख पूडियू ऐसरी में और लोगों को और मैंशली नहीं समझत हैं तो ऊसके बा morallyrement men the आज से अरोडियन्स का फॉल्ट है और अजी नॉर्मी आए पिशली बार वी एक लफना हुआ था जिसमें लक्षे चॉड़ी साड़ी सब नॉर्मी आए एरोनिकली लक्षे भी चोड़ो याँ चोड़ो ठोड़ो ठोड़ो लक्षी की बात ने करेंगे हम आज सिर्फ सैमन की तो आज हम बात करेंगे क्यों, कि उसमें audience का बिल्कुल fault नहीं है, बिल्कुल तो चलन नहीं है, पर mostly fault audience का नहीं है, क्यों Simon का भी उसमें fault नहीं है, पर उससे पहले मैं तुमको बताना चाहूंगा cringe के बारे में, वो word जो की बहुत overuse हो चुका है, वो word जो की बहुत overuse हो चु वो चीज़ जो तुमको नहीं पसले हो, उसको cringe नहीं कहते है, मेरे भाई, तेको देखने है, इसलिए cringe का ओटी है, यह देख C'mere girl, let me touch up for your gut, give it till you got me reaching for your gut See what I mean by cringe, समझो, यह अखता है, क्रिंज, उच भी तुमको नहीं पसेंदा है, उसको cringe का नाम नहीं देटिव बैंग, तो धेटिव कि नहीं सवाल बुछना चाहूंगा, वो बुरी क्यों है, जस्ट बिकास देखने इंटरनेट कुल्च्र बार्च्छर या बाद, इस हिसाब तो जो भी इंडिया का का करचे नहीं समेगा वो बुरा हुआ तो ऐसे तो भाई फूरा जो वेल्स्तह रहसे हमारा कोड का मीम कल्चर आयो, डेराइफ किया गए क्या है क्यृक्व हमारा पास को इback था हमारा उनके meme culture के उपर से derive किया गया है हमार पास को Chat rooms नी थे हमार पास को кूम् sandwich नी थे हमारे पास co image boards नी थे hack हमार पास Internet आया था 2010 में 2011 में हम होनी सा प्रियलच रही है हमारे पास time था, हमारे पास internet access था, हमारे पास freedom थी तो access forums, chat rooms, facebook, 9gag, 4chan, Reddit बर most Indians के पास वो नहीं था, bro, most Indians को internet का बटा भी था, 2016 तक, 2016 मैं उनके पास थे नहीं है, जियो से, एक बाद आ बोलना चाहूँगा, बोड़ी जी, आप धार कार्टो लेते ही है, तिम देने से पहले आपने test भी लेना चाहिए, उस पे लिखोना चाहिए, क्या internet पे लिखती हर चीज से ही है, अगर yes तो आपका internet मिलता है, अगर no तो आपका internet चीन दिया जाएगा, अब लोगों ने जिनोंने first hand नहीं experience किया internet culture, meme culture, उनको तुम directly ironic और absurd memes दोगे, तो what do you think उनका reaction क्यों होगा, अब क्यूकिन ने इतना time नहीं spent किया, वो evolve नहीं होए, उन्होंने कभी कुछ ऐसा experience नहीं किया, तो उनको नहीं समझ लगेगा, इसमें funny किया, इसमें अच्छा किया, उनको boring लगेगा, west में भी, ironic और absurd memes पे जा कि वो ironic और absurd चीज़े समझ सके, अब यह भी जो Indian audience है वो उस level पे जापे, वो face value पे पनी चीज़े समझ पाए, they do not look for any layers, they do not look for any hidden meaning, क्यों को नहीं पटा कि धूनना और कैसे, अपनी audience को अगर आप grow करने की कोशिश नहीं करते, उनको आप evolve करने कोशिश नहीं करते, तो आप उनको respect कुं करते, I kinda agree, but अगर तु फर्स्त के बच्चे को, तो इसको नहीं सबर लगेगा, हम तो उनको धीरेधी के grow करने का, wait करना चाहिए, like जैसे Simon ने एक video में बताया था, कि इसने एक meme को criticize किया था, में कि हल से, no one, literally nobody, or this person, as यह वला meme, उसने criticize किया था, I think this is the best way to help the audience, Simon, अगर तु देख रहा है, थोड़ा वेत कर, उनको धीरे-धीरे थोड़ा memes के बारे में बता, and पुछ सालों में, यह तेरा experimental video ने रहेगा, यह होगा तेरा actual content, मुझे टीख रहा तुम बहुत जो लो लेक्स थी, मैं कैसे मान दो, चुपकर जो, लो लेक्स थी, मैं कैसे मा पुमेट में ना लेक्ती, चलो यार, बाए गाइस, याश्री राम, ध्यान दो, फूपकर ना,